नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम अंकुर है और मेरे चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज इस डिवाइस या इक्विपमेंट के बारे में मैं अपना रिव्यू आपको देने जा रहा हूँ। बेसिकली वो एक बॉडी बिल्डिंग डिवाइस है, या आप कह सकते हैं बॉडी बिल्डिंग इक्विपमेंट है, जो बेसिकली हम यूज़ करते हैं हमारी जो एब्डोमिनल मसल्स होती हैं उनको स्ट्रेंथन करने के लिए, यानी उनको मजबूत करने के लिए और उनकी फ्लेक्सिबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए। तो उस डिवाइस को हम कहते हैं friends ab roller wheel. Friends, ab roller wheel आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से होता है। इसमें बाहर दो हैंडल होते हैं हमारे हैंड्स की ग्रिप को पकड़ने के लिए, और उनके ऊपर एक फोम की कोटिंग होती है ताकि जब हम एक्सरसाइज करते हैं फ्लोर पे या योगा मैट पे तो उसमें जब हमारे हाथों से स्वेटिंग वगैरह हो तो वो उसको एब्जॉर्ब कर सके। और दो व्हील होते हैं फ्रेंड्स इसके अंदर जो फ्रीली मूवेबल होते हैं, रोटेटेबल होते हैं दोनों साइड, दोनों फ्रीली मूव करते हैं और बाहर से इनके एक रबड़ की कोटिंग होती है ताकि ये स्लिप ना करें फ्लोर पे और योग मैट पे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इस तरीके की फॉर्म में होता है। इसको आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं या फिर आप अपने किसी ऑथोराइज sports shop से भी खरीद सकते हैं। तो बेसिकली फ्रेंड्स इसके साथ एक मैट भी मिलता है, आप देख सकते हैं ये ब्लैक कलर का मैट है, ये इसके साथ दिया जाता है क्योंकि जब आप इसको यहाँ रखते हैं और जब अपना ab roller व्हील इस तरीके से चलाते हैं तो जब आप इस पर अपने घुटने रखते हैं, जब आपके जो नीज़ होती हैं यहाँ पे होती हैं वो स्लिप नहीं करती हैं, क्योंकि जब आप इसको बैक एंड फोर्थ ऐसे मूव करते हैं फ्लोर के थ्रू या योग मैट के थ्रू तो आपको इसे वापस भी लेके आना होता है बैक करके, तो उससे आपकी जो नीज़ होती हैं वो स्लिप नहीं करती हैं, आप इजीली अपने एक्सरसाइज को इजीली कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स मैं बता देता हूँ बेसिकली ab roller व्हील का फंक्शन क्या होता है। बेसिकली ab roller व्हील जो होता है ये एक सिंपल बॉडी बिल्डिंग या gym का इक्विपमेंट होता है जो बेसिकली हम यूज़ करते हैं अपनी एब्डोमिनल मसल्स को स्ट्रेंथन यानी मजबूत करने के लिए और उनकी फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करने के लिए। ये एक व्हील होता है जिसके बाहर दो हैंडल अटैच होते हैं और सेंटर में दोनों साइड पे व्हील लगे हुए होते हैं इस तरीके से, ताकि व्हील ईजिली फ्रीली मूव कर सके। ab roller व्हील ऑलमोस्ट पूरे बॉडी का वेट को कैरी कर लेता है, होल्ड कर लेता है, पूरे बॉडी का जो हमारा वेट होता है तो ab roller व्हील उसको होल्ड कर लेता है अच्छी तरीके से। और ये हमारी एब्डोमिनल मसल को फुल रेंज ऑफ मोशन में ले जाता है, क्योंकि जो हमारी स्पाइन होती है तो वो उसको स्ट्रेच कर पाती है और कॉन्ट्रैक्ट कर पाती है ताकि हमारी जो हम उसको स्ट्रॉन्ग कर सकें, मजबूत कर सकें, और जो हमारी बैक होती है उसको हम प्रिवेंट कर सकें फ्रॉम आर्चिंग, मतलब उसको आर्चिंग से हम प्रिवेंट कर सकें at the same time. Means to say जो हमारी जो एब्डोमिनल मसल होती है वो एक फुल रेंज ऑफ मोशन के थ्रू निकलती हैं, जाती हैं, और वो हमारी स्पाइन को इस तरीके से स्ट्रेच करती हैं और कॉन्ट्रैक्ट करती हैं ताकि वो बहुत स्ट्रांग हो जाएं और मजबूत हो जाएं।
और हमारी बैक को हम प्रिवेंट कर पाते हैं आर आर्किंग आर्चिंग से एट द सेम टाइम. जो मूवमेंट होता है फ्रेंड्स रोलर व्हील का, वो प्रोवाइड करता है huge challenge to our rectus abdominis, the six packs muscles. जो हमारी ये जो मूवमेंट होता है रोलर व्हील का, जब हम इस तरीके से मूव करते हैं बैक एंड फोर्थ, तो फ्रेंड्स क्या करता है ये एक ह्यूज चैलेंज प्रोवाइड करता है हमारे रेक्टस एब्डोमिनस को, जो हमारे स्टोमक की साइड होती है, इस जिसकी वजह से six pack मसल्स बनाने में आसानी होती है। दस इट इज़ ये बहुत अच्छा टूल है six pack एब्स के लिए, पूरी बॉडी के six pack abs के लिए एक बहुत अच्छा टूल है फ्रेंड्स। और मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड्स इसके कुछ आपको बेनिफिट्स भी बता देता हूँ। बेसिकली इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं। एक तो ये besides working on abs, an ab roller helps focusing on lower body muscles including our hips and thigh muscles. Basically abs के अलावा भी ये ab roller फोकस करता है हमारे लोअर बॉडी मसल्स पे, जिसमें हमारी इंक्लूडेड होती हैं हिप्स होते हैं, थाई मसल्स होती हैं। तो इस वजह से क्या होता है, thus it is a good tool for abdominal and lower body workout. तो इस वजह से एक बहुत अच्छा टूल साबित होता है ये हमारी एब्डोमिनल के लिए और लोअर बॉडी वर्कआउट के लिए। It requires more strength than crunches, thus makes it good workout equipment professionals. क्या होता है फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, क्रंचेस से ज़्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड हमें करता है, तो इस वजह से ये एक अच्छा वर्किंग इक्विपमेंट है प्रोफेशनल्स के लिए। और it improves our confidence in our workout skills and strength by improving our balance and physique on the whole. तो ये क्या होता है फ्रेंड्स, ये हमारी जो कॉन्फिडेंस, हमारा जो आत्मविश्वास होता है उसको ये इंक्रीज करता है। हम जब हम वर्कआउट करते हैं तो इस वर्कआउट स्किल्स अपनी करते हैं तो इसको इंक्रीज करता है हमारे कॉन्फिडेंस को, और जो इसकी जो हमारी जो स्ट्रेंथ होती है वो भी काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाती है और हमारा बैलेंस भी इंप्रूव होता है। तो इसकी वजह से हमारी जो पूरी फिजिक होती है बॉडी की वो अच्छी तरह से बढ़िया हो जाती है, यानी एकदम अट्रैक्टिव हो जाती है। Since we have to stretch our body while working out through ab roller, चूँकि हमें अपनी बॉडी को स्ट्रेच आउट करना होता है जब हम अपने वर्कआउट करते हैं अपने ab roller के थ्रू, तो क्या होता है ये it gives a good exercise to our back muscles. तो इस वजह से ये हमारी जो बैक मसल्स होती हैं उसके लिए एक बहुत अच्छा वर्कआउट ये प्रोवाइड करता है, या गुड एक्सरसाइज ये प्रोवाइड करता है हमारी बैक मसल्स के लिए। तो thus back aches are reduce due to regular use of ab rollers. इसकी वजह से क्या होता है फ्रेंड्स, जो हमारे बैक पेन होता है तो वो भी काफ़ी हद तक रिड्यूस और कम हो जाता है अगर हम ab roller व्हील को रेगुलर वे में यूज़ करते हैं अपनी एक्सरसाइज करने के लिए। तो मैं बताऊं, बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, ये वाला जो हमारा ab roller व्हील होता है बेसिकली जो मैट के साथ हमें मिलता है ab roller व्हील, इसके डुअल व्हील्स होते हैं जो गुड स्टेबिलिटी देते हैं। ये दो मूवेबल होते हैं और ये हैंडल आपके दोनों साइड होते हैं पकड़ने के लिए, इजीली आपको बैक एंड फोर्थ मूव करने के लिए अपनी एक्सरसाइज को आप इजीली कर पाएँ। तो ये अच्छी स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है और ये हमें हेल्प करता है मेंटेन करने के लिए हमारे बैलेंस को। जब हम अपनी बॉडी को लीन करते हैं इसको एक्सरसाइज करने के लिए बैक एंड फोर्थ, तो हमारी बॉडी को एक बैलेंस मेंटेन करने के लिए ये बहुत मदद करता है। और जो इसके हैंडल होते हैं फ्रेंड्स, इसके हैंडल की ग्रिप ग्रिप्स बहुत अच्छी होती है जो हमें अलाउ करती है इसको हम इजीली फर्मली होल्ड कर सकें और हम व्हील को इजीली कंट्रोल कर सकें। ये रोलर व्हील, ये रोलर हमारी मसल्स को स्ट्रेंथन नहीं करता है, अपर बॉडी की जो मसल्स होती हैं उसको ही स्ट्रेंथन नहीं करता है। ये इसके अलावा जो हमारे जो फैट होता है हमारे आसपास, हमारी वेस्ट के आसपास जो फैट होता है उसको भी ये बर्न करने में काफ़ी हेल्प करता है, जिसकी वजह से हम अपनी बॉडी में six pack abs इजीली बना पाते हैं। और ये एक अच्छे खासे मैट के साथ आता है, आप ये देख सकते हैं, ये फोम का मैट, ये एक अच्छे खासे मैट के साथ आता है ताकि हम हमें एक बेटर स्टेबिलिटी मिल सके और हम अपनी नीज़ को बचा सकें चोट लगने से, ताकि जब उसके थ्रू हम जब उस पर नीज़ अपनी रखें तो वो उसको चोट ना लगे। जब वो ये फ्लोर पर हम डायरेक्ट रखते हैं तो चोट लगने के चांस होते हैं, लेकिन जब मैट पर रखते हैं तो वो एक फर्म ग्रिप बना लेते हैं, जिसकी वजह से हमारी नीज़ स्लिप नहीं करती और हमें चोट नहीं लगती। तो इस वजह से हमारी नीज़ स्लिप नहीं हो पाती और हम ईजिली अपनी एक्सरसाइज कर पाते हैं। मीन्स टू से से फ्रेंड्स, जो ab roller व्हील है इसके डुअल व्हील्स हैं, ये गुड स्टेबिलिटी देते हैं हमारी बॉडी के लिए और ये हमारे बैलेंस को मेंटेन करते हैं जब हम किसी भी तरह की एक्सरसाइज इस पर करते हैं। स्पेशली जब हम ये वाली एक्सरसाइज करते हैं तो ये हमें बहुत हेल्प करते हैं बैलेंस मेंटेन करने के लिए। जो हैंडल होता है इसकी ग्रिप्स बहुत अच्छी होती है क्योंकि ये हमें अलाउ करती है हम इसको ईजिली फर्मली होल्ड कर सकें और अपनी व्हील को हम ईजिली कंट्रोल कर सकें जब भी हम अपनी एक्सरसाइज करते हैं। ये रोलर व्हील जो होता है ये हमारी अपर बॉडी को स्ट्रेंथन नहीं करता है, उसको ही मजबूत नहीं करता है, पर ये हमारी जो कैलोरी और या फैट जो होता है हमारी जो वेस्ट के पास, जो कमर के पास बढ़ जाता है, उसको भी ये बर्न करने के लिए उस, उसको बर्न करने के लिए भी बहुत हेल्पफुल होता है ये। और हम इसकी वजह से क्या होता है कि हमारी बॉडी का जब बर्न होगा तो एक शेप अच्छा मेंटेन हो जाता है, उसकी वजह से हमारी six packs एब्स बहुत ईजिली बन जाती हैं। ये एक मैट के साथ आता है फ्रेंड, जैसे मैंने बताया एक फोम का मैट है जिस जो हमें स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है हमारे घुटनों को और नीज़ के लिए। जब हम इस पर अपनी नीज़ और घुटने को जब हम टिकाते हैं इस पर एक्सरसाइज करने के लिए तो ये स्लिप नहीं करता, जिसकी वजह से हमें चोट नहीं लगती हमारी नीज़ को और इसकी वजह से हम अपनी एक्सरसाइज को अच्छी तरह से कर पाते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये था बेसिक ab roller व्हील जो हम अपने वर्कआउट के लिए यूज़ करते हैं, स्पेशली जब हम अपने हैंड्स की मसल्स वगैरह हो गई हैं, एब्डोमिनल के six pack abs बनाने हैं या फैट को बर्न करना है तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको आप फ्रेंड्स इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, आप अपने हाथ की जो नीचे की जो मसल्स हैं, बोन्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भी आप इसको रेगुलर वे में यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं, मैंने ये ऑनलाइन ही मंगाया था। तो मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो मेरे फ्रेंड्स हैं जो रेगुलरली फिजिकल वर्कआउट करते हैं और जो एक अच्छी बॉडी बनाना चाहते हैं, six pack abs बनाना चाहते हैं और अपनी फ़ैट और कैलोरी को बर्न करना चाहते हैं अपने स्टोमक और एब्डोमेन के पास, तो वो ab roller व्हील को अपनी डेली रूटीन में कंसिडर कर सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा इक्विपमेंट है फुल बॉडी एक्सरसाइज करने के लिए। और ये फ्रेंड्स आप किसी authorised sports shop से भी खरीद सकते हैं या जहाँ पे gym के इक्विपमेंट्स मिलते हैं वहाँ से भी आपको ये अवेलेबल मिल सकता है, या अगर आप ऑनलाइन लेना चाहते हैं तो ये आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। इससे और भी अच्छी क्वालिटी में भी आपको ऑनलाइन मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, इसे कोई भी वर्क, इससे कोई भी वर्कआउट कर सकता है, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, किड्स को छोड़ के सब इससे वर्कआउट कर सकते हैं अपनी एज ग्रुप के हिसाब से। कितने मतलब कितने लिमिट तक के आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, कितने टाइम तक कर सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो। तो फ्रेंड्स, ये था बेसिक रिव्यू मेरी तरफ से ab roller व्हील के बारे में, जो मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है। आशा करता हूँ कि मेरे इस प्रयास से आपको ab roller व्हील के बारे में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हुई होगी। कृपया करके मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे जो बेल आइकन दिया हुआ है इसको प्रेस ज़रूर कीजिएगा और मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा। मैं आगे भी और भी जो इम्पोर्टेंट हमारे एक्सरसाइज इक्विपमेंट्स हैं जिन्हें हम घर पे भी यूज़ कर सकते हैं, अगर हम gym नहीं जा पा रहे हैं और हम घर पे रह के अपनी बॉडी बनाना चाहते हैं या फिजिकल फिटनेस मेंटेन करना चाहते हैं, तो उनसे रिलेटेड जितने भी डिवाइसेज या इक्विपमेंट्स हैं उनका रिव्यू मैं आपके लिए लाता रहूँगा, जो आपके लिए यूज़फुल हो और बेनिफिशियल हो। आपने अपना कीमती समय दिया फ्रेंड्स, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।